हेलो दोस्तों कैसे आप सभी उमीद है आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके सामने यूनाइटेड के प्रांजो प्रेसर कोकर का अन्बॉक्सिंग और रिवियू करने वाला हूँ लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे प्रेसर कोकर और सबसे पहले आप देख सकते हैं यहां पर इसकी यूनाइटेड की ब्रेंडिंग है इसका मोडाल प्रांजो प्रेसर कोकर और यहां पर इसमें एक नोट मैंसन क्या है दाव यूजर हिस कवर अंडर प्रोडेक्ट क्लियरेटी इंसोरेंट दोस्तों इस उसके उपर क्या-क्या दिया हुआ है company ने जो भी mention क्या हुआ है सभी आपको दिखाओंगा यहां पर और इसमें एक handle में इसके जो डखकन का handle है इसमें यहां पर इसमें एक quick pressure release गया हुआ है आप इसका use करके इसके जो अंदर pressure होता है उसे आप release कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं hard anodized with stainless steel lid और इसका मतलब है stainless steel ढकन के साथ hard anodized हमारा pressure cooker है और box के इस तरफ यहाँ पर और कुछ जानकारी दी गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है silent feature यहाँ पर इसमें कुछ silent feature दिये हुए है चलिए मैं आपको इनके बारे में बता देता हूँ जो सबसे पहला feature है यह है new improved pressure regulator इसमें एक नया बहतर दबाव नियामक दिया हुआ है उसके बादे new vent weight with nylon cap यहाँ पर इसमें nylon cap के साथ नया vent दिया हुआ है यह यहाँ पर आप देख सकते हैं यह nylon cap के साथ यहाँ पर इसमें दिया हुआ है और यह इसमें long elastic ceiling ring and gasket और यहाँ पर हमारे इस pressure cooker में लंबे समय तक चलने वाली ceiling ring या gasket दिया हुआ है और rust probe component इस हमारे product के अंदर जो component लगे हुए है वो junk roadie है और यहाँ पर black body hits faster और हमारे इस product की जो body है वो black है काली है जिसकी वज़े से यह जल्दी गर्म होता है और raw aluminum used हमारे इस product को बनाने में गाड़ा aluminum used किया गया है यह एक ISI product है और guys एक सबसे जरूरी बात जो हमारा यह product है वो 5 साल की warranty के साथ हमें मिलता है इस product की 5 साल की warranty है अब box के इस तरफ आपको check कराते हैं कि box के इस तरफ क्या दिया हुआ है देखे यहाँ पर box के इस तरफ इसमें कुछ और mention किया हुआ है जैसे कि यह देखे new look new vent weight with nylon cap and lid free safety wall handle bracket and locking low hard endodied body with SS lid और यहाँ पर आप देख सकते हैं induction capital base के साथ बनाया गया है आप इसे induction पर बहुत याशन इसे use कर सकते हैं और इसके अक्समता पांच लीटर है एलिए box के इस तरफ देखते हैं कि यहाँ पर क्या दिया हुआ है तेकि box के इस तरफ सबसे पहले आप यहाँ पर इसका product name net quantity इसके अंदर क्या-क्या मिलेगा एक pressure cooker और एक instruction manual मिलेगा और इसके price की बात करें तो 2850 रुपे इसकी MRP है लेकिन अगर आप इसे परचेज करेंगे तो आपको यह इससे कम rate में ही online या offline मिल जाएगा तेलिए अब इस अपने product की unboxing करते हैं और आपको दिखाते हैं इसक यह साइड में रखेंगे अभी सबसे पहले हमें मिलता है यहां पर इसमें एक जो हमरा pressure cooker है इसका डखन है आप देख सकते हैं यह कितना अच्छा इसका इसकी कितनी अच्छी quality है और कितना अच्छा इसका design बगराया सभी कुछ है आप देख सकते हैं इसका जो हैंडी ले व यह यह जो DIY switch यह quick pressure release इसकी मदद से हम जो इसके अंदर pressure होता है इसे बार निकाल सकते हैं इसे भी side रखते हैं और निकालते हैं अपना main product जो वह इस box के अंदर है हुआ है है हमारा इस इसे भी हम एक second के लिए side में रखते हैं यहां पर यह इसका ऊपर की तरफ यूज किया जाता है हम एक side में रखते हैं और यहां पर हमें मिलता है एक इस box के अंदर user manual और एक warranty card देखी यह है user user manual user instruction manual और और यह है इसका warranty card इस पर लिखा हुआ है 60 months warranty साट महीने की warranty के साथ में बिलता है पांस साल के warranty के साथ में और इसके जो प्रोडक्ट है और उनके जो इतनका आपको इसके अंदर मिलेगी देखे सभी कुछ यहां पर श्मित दिया हुआ है इसके बारे में और यहां पर यह description और पार्ट इस प्रेशर पोकर में जो भी पार्ट है उनके यहां पर नाम दिये हुए है वand weight cap, vent weight, stainless steel spring, or vent tube, cover head, lid, rubber gasket, or supporting handle, company's level sticker, or vent weight, lid handlebar, lid handle, locking loop, safety valve, pivot, steel bracket, or backlight body handle, कोकर, बोड़ी, सभी कुछ इस प्रेशर कोकर में जो भी यूज होते हैं, पार्ट उनके सभी के नाम यहां पर इसमें मिल जाएंगे, आपको और इसके बारे में पूरी जानकर या आपको मिलेगी, चलिए भी साइड़ी में रखते हैं, अब मैं आपको दिखाऊंगा इसे इंस्टॉल कैसे करते हैं, यूज करते कैसे हैं, जैसे कि हमें बनाना इसके अंदर रखना है, और इसके बाद यह धकन इस परकार से इसे बंद करेंगे, और पीछे से यहां से पीछे से इस परकार से इसे लोग कर देंगे, यह इस परकार से लोग हो जाएगा, और दिखिए हमारा जो pressure को करें हो तयार है अब जहां पर भी से आप यूज करना है कर सकते हैं अगर आपको इसे gas या induction जहां भी यूज करना है आप oner कर सकते हैं उसके बाद जैसे आप यूज कर लेंगे तो उसके बाद इसमें जो pressure बन जाता है उसे रिलीज करने के लिए हम इसका यूज करेंगे इसे इस परकार से उपर उठाएंगे और से यहां पर लगा देंगे तो कुछ देर बाद इसके जो अंदर प्रेसर होगा वो सभी बाहर निकल जाएगा और उसके बाद आप इसे खोल करके जो भी आपने पकाया है वो आप अगर आज आपको ये वीडियो अच्छे लेगए तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को सेर भी नमस्कार दोस्तो